हलो दोस्तो क्या आफके गर में वाइफाई का कनेक्शन है क्या आफ इंटरनेट के लिए वाइफाई का यूज़ खरते हैं दोस्तो आज की वीडियो में हम एक राउटर से दो SSID नाम और दो पास्वर्ड केसे बना सकते हैं उसके बारे में जानेंगे दोस्तो हम एक राउटर से दो नेट वार्क केस से क्रिएट करेंगे उसके बारे में जानेंगे दोस्तो यह हमें तब कम में आता है जब आपको अपने परोशी और गेस्ट पास्वर्ड मांगे परेशन कर देते हैं दोस्तो अब आप मनाता नहीं कर सकते और आप पासवर्ड को सेयर कर देते हैं जिसकी वज़ा से आपकी इंटरणेट स्लो हो जाती है पर दोस्तो आपको इस सेटिंग के बाद अपना पवाशनल नेटवर्ड को सेयर करना नहीं पड़ेगा दोस्तो आप दूसरे network create करके मतलब दोस्तो third version के लिए guest network create करके उसका password को share कर सकते हैं जिसमें आप अपना हिसाब से guest network के लिए internet का speed limit को share कर सकते हैं दोस्तो इस से आपको personal network का speed में effect नहीं पड़ेगा चलिए दोस्तो इस setting को हम practical करके देखते हैं जानने के लिए वीडियो को enter जरूर देखिएगा और पसंद आने पर वीडियो को like comment share और subscribe करके bell icon को press कर दिजियागा दोस्तो मैं हो रास्मायर आपको स्वागत करता हूं all in on mobile technology चैनल में दोस्तो इसके लिए सबसे पहले हमें अपना device में अपना wifi को connect करना पड़ता है दोस्तो देखिए मैंने यहाँ पर अपना device में अपना wifi को connect किया जैसे की रास्मायर mobile to 3 में connect है दोस्तो उसके बाद हमें एक internet browser को open करना पड़ता है जैसे की दोस्तो मैंने यहाँ पर chrome browser को open किया दोस्तो अब हमें यहाँ पर अपना wifi का IP address जालके सर्च करना पड़ता है दोस्तो अगर आपको अपना wifi का IP address पता नहीं है तो दोस्तो अपना wifi में इस wifi का signal में क्लिक करके अपना connected wifi में क्लिक करके वहां से इस टोटास में जाके वहां से detail से देख सकते हैं दोस्तो हमारा wifi का IP address ए default gateway वाला रहता है जैसे की दोस्तो 192.168.0.12 उसके बाद चलिए हम इसको यहाँ पर सार्च करते हैं 192.168.0.1 दोस्तो हम इसे इंटर करते हैं हम अपना wifi का वह पेज में पहुंच जाते हैं दोस्तो अब हमें यहाँ पे अपना username और password डल के sign in करना पड़ता है दोस्तो हमारा default username और password admin admin डलाता है दोस्तो इसे आप change भी कर सकते हैं दोस्तो अगर आपने change नहीं किया है तो दोस्तो आप admin admin डाल के login कर सकते हैं पर दोस्तो मैंने यहाँ पे अपना username और password को change कर दिया हूं तो मैं अपना username और password डल के अब दोस्तो मैं यहाँ पे login करता हूं login करते ही हम router के setup page में पहुंच जाते हैं दोस्तो अब हम यहाँ पे एक guest network को create करेंगे और wifi का speed limit को set करेंगे दोस्तो अब हम एक guest network create करके speed limit set करने के लिए हम सबसे पहले अपना wifi चेक करते हैं दोस्तो उसके लिए हम अपना speedtest.net में जाके अपना wifi का speed को check कर सकते हैं speedtest.net का page खुलते हैं दोस्तो हम इस gola button में क्लिक करके अपना wifi का speed को देख सकते हैं दोस्तो अब हमें यहाँ से अपना wifi का downloading और uploading speed पता चाल जाता है दोस्तो इसके बाद हमें यहाँ से याद करना होता है कि हम guest network के लिए कितना MB per second का speed देंगे दोस्तो आप जितना MB per second के इसाब से guest network में share करेंगे उतना ही speed third person use कर सकता है इसलिए हमें guest network में कम सी कम MB share करना पड़ता है ताकि हमारा personal network का speed में असर ना पड़े दोस्तो हमें यहाँ से आपना wifi का downloading और uploading speed पता चल चुका है हमारा downloading speed 43.47 MB per second के इसाब से है और हमारा uploading speed 25.61 MB per second के इसाब से है अब दोस्तो हमें guest network क्रियेट करने के लिए यहाँ से इस guest network में जाना पड़ता है और हमें इस guest network को enable करने पड़ता है guest network को enable करने के बाद हमें यहाँ पर guest network के लिए एक नाम दे देना होता है जिसकि मैंने अपना guest network के लिए राशकुमर mobile center नाम दे दिया है दोस्तो उसके बाद आप बाकी सब option को same छोड़ सकते हैं उसके बाद आपको wireless password में जाके एक password को set करना पड़ता है दोस्तो अब हमें wifi speed limit को set करने के लिए space को थोड़ा सूपर में आके guest network bandwidth control को enable करने पड़ता है अब हमें यहाँ से speed limit को set कर सकते हैं egress bandwidth हमारा uploading speed होता है और ingress bandwidth हमारा downloading speed होता है दोस्तो मैंने 25 MB per second uploading speed में से 5 MB per second guest network में share किया हूँ आप देख सकते हैं egress bandwidth में जोकि 5,2,1,0 है जोकि 5 MB से equal है आपको यहाँ पे kbps में लिखना पड़ता है आप जानते होंगे 1 MB equal to 1024 kb दोस्तो उसके बाद आपको यहाँ पे ingress bandwidth यानि की download speed को भी save करना पड़ता है दोस्तो मैंने 43 MB per second के downloading speed में से 1 MB per second downloading speed को guest network के लिए save कर दिया हूँ आपको अपना speed के इसब से save करने के बाद इसको save करना पड़ता है अब हमारा एक guest account create हो गया है जिसकी speed 5 MB per second के इसब से है आप देख सकते हैं यहाँ पे राश्कमर mobile center और एक network add हो चुका है अब दोस्तो आप अपने guest याँ फिर third person को ए network का password देश सकते हैं चलिए दोस्तो अब हम इस network को connect करके इस network का speed को check करते हैं चेक करने के लिए हम इस network का password डाल के इसको ok करते हैं दोस्तो यह हमारा राश्कमर mobile center में connect हो गया जो की हमने guest account में create की होए थे अब हमें इसका speed को check करने के लिए फिर से हमें speedtest.net में जाना होगा हमें यहाँ पे पहले वाला network का speed दिखा रहा है अब हमें इस network के speed चेक करने के लिए इस go में click करते हैं देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इस network के speed दिखा रहा है दोस्तो हमने downloading speed को 1 Mbps दिए होए थे और दोस्तो हमने uploading speed को 5 Mbps दिए होए थे देखिए दोस्तो अब हमें इस downloading speed को 0.62 Mbps दिखा रहा है और uploading speed 4.51 Mbps दिखा रहा है अब दोस्तो आप किसी को भी इस network का password देते हैं तो वो खाली 5 Mbps का ही speed में net चला सकेगा दोस्तो अब आप इतना setting करने के बाद अगर किसी को network share करते समाय में अपना guest network का password share करते हैं तो आपका personal network का speed में कुछ भी effect नहीं पड़ेगा आप full speed में ही अपना internet का मज़ा ले सकते हैं चाहे आप 10 जन कोई ही क्यों ना password share करें तो दोस्तो केसा लागा आपको मेरा आज के वीडियो अगर पसंद आये तो like, comment, share और subscribe करने नहीं भुलियेगा विलते हैं और एक नई वीश्क्री वीडियो आपक दूत ले वीश्क्री 2L